हेलो दोस्तों, welcome to art and craft with Tagar. देखिए, आज हम लोग ऐसे कपड़े की मदद से basket बनाएँगे। ये वॉशेबल है तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है। पानी अगर रखेंगे गीला हो जाएगा। ये ये देखिए, मैं वॉशिंग मशीन के ऊपर ये रखी हूँ, तो इसका अगर वॉश करना भी इजी है और ये प्लांट भी रख सकते हो आप। मार्केट में लेने जाओ तो ये बहुत कॉस्टली आता है, तो घर में आप बना सकते हो। पुराने जीन्स के कपड़ा, स्पॉन्ज, ये बेडशीट वगैरह जो पुराना पड़ा रहता है उसके उससे आप बना सकते हो। ये एकदम कम बजट में आपका बन जाएगा, बहुत कम खर्चा होगा इसमें। तो चलते देखिए, फिर चलते हैं कैसे इसको बनाए वो देखते हैं। देखिए, इसके लिए मैं ये एक जीन्स का टुकड़ा ली हूँ और ये एक नॉन ओवन ली हूँ। तो आपके पास अगर ये नहीं है तो आप ऐसे बेडशीट या फिर आपका सूट का कोई हिस्सा वो भी ले सकते हो। और मिडिल में मैं स्पॉन्ज डाली हूँ। वो छोटा वाला जो टुकड़ा है वो टेन बाई टेन है और ये जो ली हूँ ये टेन ट्वेल्व आपका जितना लंबा रखना है आप उतना हिसाब से लीजिए। अगर छोटा रखना है तो लंबाई में कम लीजिए और लेके, और ये लंबाई में है थर्टी थर्टी इंचेस है। और ये लेस सजाने के लिए ऑप्शनल है, आपके पास अगर नहीं भी है तो चलेगा। तो देखिए, पहले इसको क्या करेंगे, लंबाई में पकड़ के इसको तीनों को एक साथ ऐसे करके एकदम सिलाई कर लेंगे। देखिए, पहले एक साइड से शुरू करेंगे इसको सिलना, ऐसे करके पूरा एकदम लंबाई में ऊपर से नीचे तक ऐसे सिलाई की हो। देखिए, फिर ऐसे करके तीन चार सिलाई और लगा देंगे थोड़ा दूर छोड़ के। फिर साइड में भी पूरा चारों तरफ सिलाई कर लेंगे। देखिए, पूरा हो गया। देखिए, साइड में भी क्या कर ली हूँ चारों तरफ, और जितना भी एक्स्ट्रा पीस चारों तरफ बचा हुआ था उसको मैं कट कर ली हूँ। देखिए, थर्टी इंच का लंबाई में है इसका। और आपको चौड़ाई में जितना आपको बड़ा या छोटा बनाना है उस हिसाब से रखिए। देखिए, अभी जो जो स्क्वायर पीस था उसको ऐसे करके फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके देखिए ऐसे करके नाप लगाएंगे। इसमें राउंड शेप देने के लिए इसको चार फोल्ड कर लेंगे एकदम करके, ऐसे थोड़ा दूर छोड़ छोड़ के ऐसे करके मिडिल में पॉइंट को इस ठीक करके फिर इसको ऐसे ऐसे निशान लगा लेंगे। फोर इंच पे चारों तरफ निशान लगा रही हूँ, लगा के ऐसे करके इसको एक आपस में जोड़ देंगे। जोड़ के अभी इसको कट कर लेंगे। अगर ऐसे आपको मुश्किल हो रहा है तो आप किसी प्लेट लेके इसको मिडिल से बिठा के ऐसे भी आप राउंड कर सकते हो। ये थोड़ा जीन्स का कपड़ा है, थोड़ा टाइट हो रहा है तो एक एक करके मैं पीस की हूँ। देखिए, ऐसे राउंड शेप का मैं बना ली हूँ। लेके और एक जो लंबाई का जो पीस है इसको देखिए, और जो येलो कलर का कपड़ा रखी थी उधर इसको जोड़ेंगे। तो क्या करेंगे, अंदर के तरफ पहले जो जीन्स का कपड़ा बाहर रहेगा अंदर की तरफ़, येलो कपड़, कपड़े को उल्टा तरफ़ पहले इसके ऊपर जोड़ लेंगे। देखिए इधर तक इसको जोड़ ली हूँ, उल्ट ये अंदर के तरफ़ रहेगा इधर। अब देख के समझ जाओगे कैसे मैं कर रही हूँ, लेकिन आप लोगों को फिर भी मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ। देखिए अभी इसको क्या करेंगे, सीधे के तरफ़ लेके आई हूँ, ले आके इधर से फोल्ड करेंगे, फोल्ड करके इसको सिलाई कर लेंगे। तो ये एक डिज़ाइन के तरफ़ भी दिखने दिखने में लगेगा और अंदर के तरफ़ भी थोड़ा येलो कपड़ा रहेगा तो दोनों तरफ़ ही थोड़ा थोड़ा दिखाई देगा, तो दिखने में अच्छा लग रहा है। देखिए इसको भी ऐसे करके पकड़ के इधर से एकदम लास्ट तक इसको भी सिलाई कर लेंगे। और ये जो लेस लगा रही हूँ ये ऑप्शनल है, आपके पास अगर है तो लगाइए, नहीं तो ना मत लगाइए। वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और जो कोई भी मेरे वीडियो को सब्सक्राइब की चैनल को सब्सक्राइब किया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जो कोई भी मेरे वीडियो को नया देख रहा है अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो ऐसा नया नया आइडिया मिलता रहेगा। अभी देखिए राउंड शेप का जो काट के रखी थी उसमें ये जो लंबा वाला पीस है उसको एक साइड से इसको जोड़ना शुरू करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पकड़ेंगे और थोड़ा सा करके सिलाई करेंगे, एकदम छोटा छोटा हिस्सा करके सिलाई करेंगे। देखिए एकदम छोटा, जो कोई भी अगर नया बनाना चाह रहे हो घर में तो उनके लिए शायद हेल्पफुल होगा। देखिए ऐसे करके थोड़ा थोड़ा करके पकड़ेंगे, थोड़ा थोड़ा ऐसे सिलाई करेंगे करके एकदम लास्ट तक लेके जाएँगे इसको। देखिए लास्ट तक आ गया। देखिए अभी जैसे मैं बोल रही थी कि इसके लिए आसानी होगा सभी के लिए, तो देखिए अभी लास्ट में थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो रहा है तो उसको कट कर लेंगे, कट करके उसको निकाल देंगे, इसके साथ नहीं रखेंगे। देखिए देखिए इतना सा एक्स्ट्रा हो रहा है तो इसको कट कर लेंगे लेके, और जो दो पीस का जो जॉइंट जहाँ से शुरू की थी और जहाँ से ख़त्म कर रही हूँ दोनों को आपस में जोड़ के सिलाई कर लेंगे। ऊपर से सिलाई करना शुरू करेंगे, नीचे तक लेके आएँगे। देखिए और ये एक्स्ट्रा पीस मैं कट कर दी हूँ। देखिए बन के रेडी हो गया मेरा basket. और ये वॉशेबल है, आप इसमें कुछ भी रख सकते हो, बाद में आप इसको वॉश कर सकते, ये वॉश हो जाएगा।
देखिए कितना अच्छे से मेरा ये रेडी हो गया। ये जो जॉइंट है उसको आप थोड़ा इधर उधर करके रखिएगा तो दिखाई भी नहीं देगा और आपका घर में ही बन जाएगा। ये आप ख़रीदने जाओगे तो डेढ़ सौ, दो सौ तो लग ही जाएगा पैसा। और पुराने जीन्स से भी आप बना सकते हो। देखिए छोटा बड़ा मैं साइज़ का बनाई हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।